एक समय की बात है, एक छोटे से गाँव में हरे भरे पहाड़ियों के बीच एक युवा लड़की नामक प्रिया रहती थी। प्रिया के पास एक विशेष दिव्य शक्ति थी। वह पशुओं से बात कर सकती थी। एक दिन जब वह जंगल में घूम रही थी तो उसने एक छोटील नीले पंखों वाले घायल पंछी को खोजा। अपनी जादुई स्पर्श से प्रिया ने पंछी की चोटी को ठीक किया और प्रतिकृति में पंछी ने एक रहस्यमय ग्लेड की ओर जाने वाला एक छुपा हुआ रास्ता दिखाया। ग्लेड के दिल में एक प्राचीन पेड़ खड़ा था, जिसके चमकदार पत्ते थे। जैसे ही प्रिया करीब आई, पेड़ चमकने लगा और इसके शाखाएँ बाहर निकली, उसे एक सोने की चाबी देते हुए। चाबी के साथ प्रिया ने पेड़ के भीतर एक छुपा हुआ दरवाजा खोला, जिससे एक गुप्त कमरा खुल गया, जो अद्भुतता से भरा हुआ था। अंदर उसने एक चमकदार गोला पाया, जो आध्यात्मिक ऊर्जा से पुलसेट कर रहा था। जैसे ही उसने उसे छुआ, गोला ने उसे गर्म चमक में लपेट लिया, उसे तत्वों का उपयोग करने की क्षमता प्रदान करते हुए। नई शक्तियों के साथ प्रिया अपने गाँव में वापस आई, अपनी जादुई शक्तियों का उपयोग करके बीमारों को ठीक किया, कमजोरों की सुरक्षा की और भूमि में समानता लाने का काम किया। उस दिन के बाद से प्रिया को जंगल की रक्षक के रूप में जाना जाता था, जिसे पशुओं और मानवों दोनों ने सम्मान दिया। और हालाँकि उसके साहसिक अवसर कई थे, लेकिन वह हमेशा उस जादुई भेंट को याद रखती थी जो उसके जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया।